7.1.2 इस्लामी समाजों में धार्मिक विविधता। हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है कि किस तरह अरब में इस्लाम धर्म की शुरुआत हुई। पैगंबर मोहम्मद साहब ने आपस में झगड़ने वाले अरब कबीलों के बीच एकेश्वरवाद ईश्वर की सब संतानों के बीच भाईचारा, उनके समक्ष सबकी समानता आदि बातों को फैलाया और उनमें एकता की भावना जगाई। साथ साथ उन्होंने मूर्तियों व प्रतीकों की आराधना, कर्मकांड और पुजारियों का सख्त विरोध किया और सरल तरीके से सामूहिक प्रार्थना के द्वारा ईश्वर तक पहुँचने की बात कही। इन विचारों की प्रेरणा से इस्लाम धर्म शीघ्र ही मध्य एशिया से लेकर ईरान, इराक, मिस्र, उत्तरी अफ्रीका, स्पेन और तुर्की तक फैल गया। इस्लाम के साथ साथ इन सारे देशों ने अरबी भाषा को साहित्यिक और धार्मिक भाषा के रूप में अपनाया। इस कारण उस काल की इस्लामी सभ्यता को अरब सभ्यता भी कहा जाता है। सन 1300 तक बंगाल से लेकर स्पेन तक इस्लामी राज्य फैले हुए थे। भारत को छोड़कर अधिकांश देशों में इस्लाम ही लोगों का प्रमुख धर्म था और ईसाई या यहूदी अल्पसंख्यक समुदाय थे। लेकिन हम पाते हैं कि इस्लाम में भी बहुत विविधता थी। हालाँकि इन सभी इस्लामी संप्रदायों ने कुरान शरीफ को ईश्वर का पैगाम माना और मोहम्मद नबी को उनका पैगाम पहुँचाने वाला पैगंबर माना। फिर भी इस्लाम का मतलब क्या है? कुरान का असली मतलब और निहितार्थ क्या है? हमें क्या करना है? कैसे जीवन बिताना है? ईश्वर का स्वरूप क्या है? इस तरह के सवालों को लेकर बहुत मतभेद थे। एक बुनियादी मतभेद तो शिया और सुन्नी मुसलमानों में बना। पैगंबर के बाद क्या दैवी सत्ता उनके परिवार के उत्तराधिकारियों में भी है? शिया मानते थे कि पैगंबर उनके वंशजों को मुसलमानों के इमाम या रहनुमा माना जाना चाहिए, लेकिन यह सुन्नियों को स्वीकार नहीं था और वे किसी परिवार या व्यक्ति को विशेष दर्जा देने के पक्ष में नहीं थे। बाद में शिया और सुन्नी दोनों के अंदर कई विभेद होते चले गए। चलकर और गहरे मतभेद उभरे, खासकर उन लोगों के कारण जिन्होंने यूनानी दर्शन का अध्ययन किया था। इन्हें मोतज़ला संप्रदाय कहते हैं। इनके अनुसार मनुष्य कर्म करने के लिए स्वतंत्र है, यानी उसका काम पूरी तरह ईश्वर की इच्छा अनुसार नहीं होता है। अगर उसे यह स्वतंत्रता नहीं होती तो उसे उसके काम के लिए पुरस्कार या दंड नहीं दिया जा सकता है। एक और विचार था कि ईश्वर सर्वशक्तिमान नहीं हो सकता है, क्योंकि वह गलत काम या अन्याय नहीं कर सकता है। उनका यह भी मानना था कि दैवी चमत्कार या अप्राकृतिक घटनाएँ संभव है, क्योंकि हर एक पदार्थ के अपने गुण होते हैं जो कभी बदल नहीं सकते।
उनका यह भी कहना था कि कुरान शरीफ का महत्व ईश्वर के समान नहीं हो सकता है, क्योंकि वह ईश्वर का बनाया हुआ है, यानी ईश्वर की बाकी सृष्टि की तरह उसकी भी स्वतंत्र व्याख्या की जा सकती है। उनका मानना था कि ईश्वर ने मनुष्य को बुद्धि दी है ताकि वह भलाई और बुराई में अंतर कर सके। इस कारण मनुष्य को किसी ग्रंथ के कथन से बढ़कर अपने विवेक का उपयोग करना चाहिए। इस तरह के तर्कों को लेकर इस्लाम में बहुत वाद विवाद हुआ और यहाँ तक कि कुछ विचारों को इस्लाम विरुद्ध माना गया। मुतज़िला संप्रदाय के खिलाफ करामी संप्रदाय का उदय हुआ और अशअरी संप्रदाय ने दोनों के बीच सामंजस्य स्थापित करने का प्रयास किया। लेकिन इस्लाम में ऐसा कोई प्रावधान नहीं था कि कोई मौलवी या खलीफा या सुल्तान यह दावा करे कि वह सबकी ओर से इस्लाम की आधिकारिक व्याख्या कर सकता है। विभिन्न लोग केवल अपने विचार रख सकते थे और दूसरों से आग्रह कर सकते थे कि उसे ही सच्चा इस्लाम माने, लेकिन उनके विचार माने ही जाए ऐसा ज़रूरी नहीं था। इस्लाम की व्याख्या के विकास में यूनानी दार्शनिक और वैज्ञानिक साहित्य और आध्यात्मवादी सूफी संतों का यह प्रभाव महत्वपूर्ण रहा। जिन विद्वानों ने यूनानी ग्रंथों का अध्ययन किया, वे तार्किक सोच, वैज्ञानिक अन्वेषण आदि पर ज़ोर देते थे और संकीर्ण धार्मिक सोच से हटना चाहते थे। उनके प्रयास से मानव शरीर शास्त्र, चिकित्सा शास्त्र, गणित, खगोल शास्त्र तथा कमियागिरी रसायनों का अध्ययन, जिसमें लोग लोहे या अन्य धातुओं को सोना बनाने की विधि खोजते और प्रयोग करते थे, को बहुत बढ़ावा मिला। उन्होंने यूनानी ग्रंथों के अलावा चीन और भारत के वैज्ञानिक और गणितीय साहित्य का भी अध्ययन किया और अनुवाद किया। इनमें प्रमुख थे अल-बरूनी, जिन्होंने लगभग एक हज़ार साल पहले भारत में कई वर्ष बिताकर यहाँ के ग्रंथों को पढ़ा और अरबी में अनुवाद किया। एक और व्यक्ति थे इब्न सीना, जन्म सन 980, मृत्यु सन 1037, जो उस काल के प्रमुख वैद्य और दार्शनिक थे। चिकित्सा और दर्शन के बारे में उनकी पुस्तकों का यूरोपीय भाषा में अनुवाद हुआ और आधुनिक काल की शुरुआत तक इसे चिकित्सकों को पढ़ाया जाता रहा। यूरोपीय चिंतन पर प्रभाव छोड़ने वाले इस्लामी दार्शनिकों में ईरान के गणितज्ञ अल ख्वारिज्मी, जन्म 780, मृत्यु सन 850 तथा स्पेन के अल रुश्द, जन्म 1126, मृत्यु सन ग्यारह के नाम अग्रणी है। अल रुश्द प्रसिद्ध चिकित्सक थे। उन्होंने अरस्तु, एरिस्टोटल व अफलातून प्लेटो की पुस्तकों पर टीका भी लिखी।
इसके अलावा उन्होंने यह सिद्ध करने का प्रयास किया कि मनुष्य को अपने आसपास की दुनिया का अध्ययन करना चाहिए और यह धर्म विरोधी नहीं है। उनका मानना था कि दर्शन, तार्किक सोच और विज्ञान की मदद से हम ईश्वर को भी समझ सकते हैं। यह विचार परंपरावादी मौलवियों व सूफियों के विचारों के विपरीत था। अल रुश्द जैसे इस्लामी दार्शनिकों की पुस्तकों का अनुवाद यूरोपीय भाषाओं में हुआ। ये अनुवाद यूरोपीय वैचारिक क्रांति का एक कारक बने। सूफी संतों के विचार इन दार्शनिकों से भिन्न थे। सूफी संत यह मानते थे कि मनुष्य जीवन का ध्येय ईश्वर को प्राप्त करके उसमें समा जाना है। यह ईश्वर से गहरे प्रेम के द्वारा ही हो सकता है। उन्होंने माना कि तार्किक सोच, दर्शन या फिर बाहरी कर्मकांड आदि इसमें बाधक होंगे। उनका मानना था कि मनुष्य विशेष साधनाओं जैसे ध्यान, जाप आदि से चरण दर चरण ईश्वर तक पहुँच सकता है। कुछ सूफी तो यहाँ तक मानते थे कि मनुष्य और ईश्वर में कोई दूरी या अंतर नहीं हो सकता है। कई सूफियों ने बौद्ध और योग के ग्रंथों को फारसी में अनुवाद किया और उनका गहन अध्ययन किया। इस तरह के दार्शनिकों और सूफियों के विचारों से परंपरावादी मुसलमान असहमत थे। उन्होंने उनका पुरजोर विरोध किया और उन्हें यातनाएँ भी दी, लेकिन इन विचारों को मिटाया नहीं जा सका और वे विकसित होते गए। महिलाओं पर अल रुश्द के विचार। अल रुश्द दुनिया के ऐसे विचारकों में से थे जिन्होंने महिलाओं को समान दर्जा देने की वकालत की थी। उनका मानना था कि महिलाएँ पुरुषों के बराबर की क्षमता रखती हैं और पुरुषों के स्वार्थ के कारण उन्हें पुरुषों की सेवा तक सीमित रखा गया है। इससे समाज को हानि पहुँचती है, क्योंकि समाज सार्वजनिक क्षेत्र में महिलाओं के योगदान से वंचित रह जाता है। अपने कथनों के पक्ष में उन्होंने अनेक महिला शासकों का उदाहरण दिया, जिन्होंने मौका मिलने पर न केवल अच्छा प्रशासन दिया, बल्कि युद्ध में भी सफल सेनापति साबित हुई।